नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes पे। हम लोग एनटीपीसी का प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं प्लेटफॉर्म बुक का। आज प्रैक्टिस सेट नंबर देखेंगे तेरह। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न कह रहा है कि x जो है वो तीन मिनट में आठ पेज टाइप कर सकता है, y पाँच मिनट में तीन पेज टाइप कर सकता है, तो साथ मिलकर काम करते हुए वे पंद्रह मिनट में कितने पेज टाइप कर सकते हैं। तो आइए इसे सबसे पहले x जो है वो तीन मिनट में टाइप करता है कितना, आठ पेज, तो पंद्रह मिनट में कितना करेगा, पंद्रह मिनट में तो ये करेगा चालीस, क्योंकि तीन से पाँच गुना कर दीजिए, ये आठ गुना पाँच जो हो जाएगा चालीस पेज टाइप करता है। इसी तरह बाई जो है वो पाँच मिनट में, पाँच मिनट में कितना, तीन पेज टाइप करता है, क्या तीन पेज टाइप करता है, तीन पेज जो है वो टाइप करता है, तो पंद्रह मिनट में कितना पेज टाइप करेगा, पंद्रह मिनट में, तो ये होगा पाँच तिया पंद्रह, तो तीन तिया नौ पेज होगा। यानी x और y, x और y पंद्रह मिनट में कितने पेज टाइप करेंगे, पंद्रह मिनट में टोटल जो होगा चालीस प्लस नौ कितना हो गया, उनचास पेज जो है वो टाइप करेंगे, कितना, उनचास पेज। तो आंसर हमारा कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। दूसरा प्रश्न कर रहा है कि चार किताबें और आठ कलमें दो सौ साठ रुपया में खरीदी गई है, यदि एक किताब का औसत मूल्य पैंतीस है तो एक कलम का औसत मूल्य कितना होगा। चार किताबें और आठ कलम है, दोनों को मिला के दो सौ साठ रुपया में खरीदी गई और एक किताब का औसत मूल्य जो है वो कितना है, पैंतीस है, तो एक कलम का औसत मूल्य कितना होगा। तो यहाँ पर है आठ कलम, आठ कलम बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ साठ माइनस चार किताब था, पैंतीस रुपये पर पुस्तक था यानी किताब था, तो ये चार गुना पैंतीस हो जाएगा, यानी हो जाएगा कितना, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस, क्या है एक सौ बीस। तो एक कलम बराबर कितना हो जाएगा, तो एक कलम का औसत मूल्य पर तो एक कलम बराबर एक सौ बीस बटा आठ हो जाएगा, यानी पंद्रह रुपया, क्या हो जाएगा, पंद्रह रुपया। तो आंसर हमारा जो आ जाएगा वो हो जाएगा डी हो जाएगा, क्या है, डी हो जाएगा। एक घन के प्रत्येक किनारे में तीस परसेंट की वृद्धि की जाती है तो इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। अब कह रहा है घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि हो रहा है तीस परसेंट, तो इसकी पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो ये इसका हम सीधे सीधे निकाल सकते हैं क्रमिक निकाल के, क्रमिक वृद्धि जो निकालते हैं कितना, तो तीस प्लस तीस प्लस तीस गुना तीस बटा सौ बराबर हो जाएगा साठ प्लस नौ बराबर कितना, उनहत्तर परसेंट। क्या है, उनहत्तर परसेंट। आंसर जो हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। क्रमिक वृद्धि दो बार क्यों लिए हैं, तो क्योंकि घन का जो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होता है वो कितना होता है, सिक्स ए स्क्वायर। अब कह रहा है कि प्रत्येक किनारे में तीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है, यानी ए में तीस परसेंट की वृद्धि हो रही है तो ए स्क्वायर है तो दो बार, इसलिए ये किया गया है। तो आंसर जो हमारा कितना हो जाएगा, उनहत्तर परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक निश्चित समय में एक राशि साधारण ब्याज पर छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से पांच गुना हो जाती है, किसी, किस ब्याज दर पर समान अवधि में समान राशि आठ गुना हो जाएगा। तो सबसे पहले तो हमें क्या निकालना होगा, धनराशि निकालना होगा, यानी पी निकालना होगा। साधारण ब्याज, साधारण ब्याज जो हो जाएगा वो कितना हो जा रहा है, तो चार पी हो जाएगा। क्या है, चार पी हो जाएगा, क्योंकि छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से पांच गुना हो जाती है। तो एक पी था, अब ये चार पी और एक्स्ट्रा हो गया। दर जो है वो कितना है, छह परसेंट है। क्या है, छह परसेंट है। तो समय यहाँ से निकल जाएगा, तो समय हो जाएगा चार पी मैंने ब्याज गुना सौ बटा क्या हो जाएगा, पी इंटू are जो है वो छह परसेंट। तो यहाँ से निकल जाएगा चार सौ बटा छः वर्ष में हो जाएगा। अब ब्याज बराबर कितना हो जाएगा, अब ब्याज बराबर हो जाएगा आठ माइनस एक पी, आठ माइनस एक पी बराबर कितना हो जाएगा, सात पी। तो इस पे दर जो निकल जाएगा सात पी, क्योंकि कह रहा है कि राशि आठ गुना हो जाना चाहिए, तब ब्याज जो आया वो सात पी आया, और गुना सौ बटा पी और गुना कितना समय है, चार सौ बटा छः, चार सौ बटा छः, यानी हो जाएगा सात गुना सौ गुना छः बटा चार सौ बराबर कितना हो गया, दस दशमलव पाँच। यानी आंसर जो हमारा हो जाएगा दस दशमलव पाँच परसेंट में जो हो जाएगा, किस ब्याज दर पर समान अवधि में समान राशि आठ गुना हो जाएगा, तो दस दशमलव पाँच परसेंट पे। एक और मेथड लगा सकते हैं, हीट एंड ट्रायल मेथड। कह रहा है कि छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से पाँच गुना हो जा रहा है, तो छह परसेंट को लिख सकते हैं, कितना लिख सकते हैं, तो छः बटा सौ, यानी ये तीन और ये पचास, क्या है, तीन और पचास। ये तीन बटा पचास को हम लोग ये समझते थे कि अगर ये मूलधन है तो ये कितना है, ब्याज है। क्या है, ब्याज है। ये मूलधन है तो ये जो हमारा पास क्या ब्याज है, यानी अगर पचास हमारे पास जो है ये मूलधन है तो मिश्रधन हमारे पास कितना आ जाएगा, तो ये जुड़ जाता है, ये तिरपन है। क्या है, तिरपन है। अब कह रहा है कि पांच गुना हो रहा है, यहाँ पर से जो है पचास मूलधन था, ये पांच गुना होकर कितना हो जाएगा, अढ़ाई सौ हो जाएगा। कितना है, अढ़ाई सौ। तो ब्याज हमारे पास कितना हो गया, ब्याज आ गया कितना, दो सौ रुपया। दो सौ रुपया का ये दिया हुआ है, कितना है, दो सौ रुपया है, कितने परसेंट पे, छः परसेंट दर पे। दो सौ ब्याज आया कितने, छः परसेंट पे, कोई अवधि है उसके लिए छः परसेंट पे दिया गया। अब ये पचास जो हो रहा है वो कितना, आठ गुना हो रहा है, यानी ये हो रहा है आठ गुना कितना, चार सौ। क्या है, चार सौ। यानी ब्याज इसमें कितना आ जाएगा, ब्याज जो आ जाएगा ये साढ़े तीन सौ आ जाएगा। क्या है, साढ़े तीन सौ आ जाएगा। तो साढ़े दो सौ के छः परसेंट, तो साढ़े तीन सौ का परसेंटेज निकल जाएगा दर, तो छः बटा दो सौ गुना साढ़े तीन सौ, ये इसे काट दीजिए, एक शून्य से एक शून्य काट दीजिए, ये दस हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, पैंतीस गुना तीन जो हो जाएगा कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा बटा दस, यानी ये आ जाएगा दस दशमलव पाँच आ जाएगा। क्या है, दस दशमलव पाँच। तो यहाँ भी आंसर आ गया ए हो जाएगा। तो आप इस तरह मेथड से भी बना सकते हैं और ये जो फार्मूला मेथड है उससे भी आप बना सकते हैं। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि एक सौ आठ रुपया प्रति किलोग्राम और एक सौ बीस रुपया प्रति किलोग्राम मूल्य की चाय पत्तियों में तीसरी किस्म के साथ दो दशमलव तीन, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाया जाता है। यदि इस मिश्रण का मूल्य एक सौ पच्चीस रुपया प्रति किलोग्राम हो जाता है तो तीसरी किस्म की चाय पत्ती का प्रति किलोग्राम मूल्य जो है वो क्या है। तो यहाँ पहली, दूसरी और तीसरी किस्म की चाय की मात्रा जो है वो कितना है, तो ये मात्रा है दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। क्या है, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है, या दो किलोग्राम, तीन किलोग्राम या पाँच किलोग्राम भी कर सकते हैं। तथा तीसरी किस्म की चाय का जो मूल्य है, तीसरी का मान लेते हैं, तीसरी का मूल्य जो है एक सौ रुपये प्रति के जी है। क्या है, एक सौ रुपये प्रति के जी है। अब आइए यहाँ से निकालते हैं, एक सौ आठ रुपया गुना दो है, क्या है, पहली किस्म के, प्लस दूसरी की है एक सौ बीस गुना तीन है, अब प्लस एक्स गुना क्या है पाँच, अब बराबर हो जाएगा एक सौ पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम जो है इस मिश्रण का मूल्य हो जाता है। तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस गुना दो प्लस तीन और प्लस पाँच के जी का। इसे हल करते हैं तो यह हो जाएगा दो सौ सोलह प्लस तीन सौ साठ प्लस पाँच एक्स बराबर एक सौ पच्चीस गुना दस, ये पाँच एक्स बराबर हो जाएगा बारह सौ पचास माइनस पाँच सौ छिहत्तर, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः सौ चौहत्तर बटा पाँच, यानी एक सौ चौंतीस दशमलव आठ, यानी इक्विवेलेंट टू कर सकते हैं एक सौ पैंतीस रुपया प्रति के जी कर सकते हैं। यानी आंसर जो हमारा हो जाएगा वो बी हो जाएगा। क्या किया कि दो या तीन या पाँच को जो रेशियो में दिया हुआ है उसे केजी में लगभग मान लिए हैं, तो एक सौ आठ गुना दो एक सौ बीस गुना तीन और प्लस एक रुपया प्रति जो तीसरा का मान है गुना पाँच बराबर कितना हो जाएगा कॉमन में एक सौ पच्चीस गुना दो प्लस तीन प्लस पाँच। बस इसे क्वेट करके सोल्व कर देना, एक्स के मान एक सौ पैंतीस रुपया पर के जी आ गया है। अगला प्रश्न है छठा नंबर कि एक मोटर नाव स्थिर जल में जो है वो 12 किलोमीटर पर घंटा की चाल से चल सकती है। यदि धारा की चाल 2 किलोमीटर पर घंटा है तो नाव धारा के प्रतिकूल एक दूरी तय करने में धारा के अनुकूल समान दूरी तय करने में डेढ़ घंटा अधिक समय लेती है। एक तरफ की दूरी कितनी होगी? तब माना कि एक तरफ की कुल दूरी जो है वो कितना है, एक्स किलोमीटर है, ठीक है ना, एक्स है। अब कह रहा था एक्स बटा ये कह रहा है धारा के विपरीत यानी बारह माइनस दो, इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, धारा के जो विपरीत चलेगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा तैरने में।
पार करने में मोटर नाव को ज़्यादा समय लगा। और अब है क्या, एक्स बटा बारह प्लस दो, यानी धारा के साथ साथ चलने में कम टाइम लगा। ये दोनों का जो अंतर है वो कितना है, डेढ़ घंटा का है। क्या है, डेढ़ घंटे का अधिक समय लेती है। यहाँ कह रहा है धारा के अनुकूल समान दूरी तय करने में या धारा के प्रतिकूल तय करने में डेढ़ घंटे का अधिक समय लेती है। तो बस यहाँ इसे क्वेश्चन हमारे पास आ गया है, सोल्व करना है। एक्स बटा दस माइनस एक्स बटा चौदह बराबर एक दशमलव पाँच हो जाएगा। और सोल्व करेंगे, चौदह एक्स माइनस दस एक्स बटा एक सौ चालीस बराबर एक दशमलव पाँच। आगे इसके फर्दर सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, चार एक्स बराबर एक दशमलव पाँच गुना एक सौ चालीस। आंसर जो हमारा हो जाएगा, एक्स का मान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बावन दशमलव पाँच किलोमीटर। क्या है, बावन दशमलव पाँच किलोमीटर। ये डी जो है वो आंसर है, क्योंकि माने थे कि एक तरफ की कुल दूरी जो है वो एक्स किलोमीटर, एक्स आ गया बावन दशमलव पाँच किलोमीटर। अगला है सातवां नंबर प्रश्न कि एक लड़का साइकिल से अपने घर और स्कूल के बीच की निश्चित दूरी तय करता है। दस किलोमीटर पर घंटा के औसत चाल से चलने पर वह जो है दस मिनट देर से स्कूल पहुंचता है। हालांकि पंद्रह किलोमीटर पर घंटा के औसत चाल से चलने पर वह पाँच मिनट पहले स्कूल पहुंच जाता है। उसके घर और स्कूल के बीच की दूरी क्या है? तो माना घर और स्कूल के बीच की दूरी कितना है, एक्स किलोमीटर। क्या है, एक्स किलोमीटर। अब एक्स जो है वो दस के हिसाब से चलता है, तब उसे जितना टाइम लगता है यानी ज़्यादा टाइम लगता है, और कितना दस मिनट देर से स्कूल पहुंचता है, और ये एक्स बटा पंद्रह के हिसाब से चलता है, तो दोनों के समय में जो अंतर है, एक जो है दस मिनट देर से पहुंचता था, अब पंद्रह के चल रहा है तो पाँच मिनट पहले पहुंच रहा था, दस प्लस पाँच का अंतर हो गया पंद्रह मिनट का, और ये इसे घंटा में बदल देंगे तो साठ से भागा दे देंगे। तो यहाँ बस इसे सोल्व कर देना है। Three x minus two x बटा तीस बराबर पंद्रह बटा साठ, एक्स का मान हो जाएगा तीस बटा चार यानी सात दशमलव पाँच किलोमीटर हो जाएगा। क्या है, सात दशमलव पाँच किलोमीटर। तो घर और स्कूल के बीच की दूरी कितना हो गया, सात दशमलव पाँच किलोमीटर। करना इसमें कुछ नहीं था कि एक्स जो है दूरी है उसमें दस के हिसाब से चलता है तो कितना पाँच दस मिनट लेट चलता है, तो यहाँ पर दस मिनट ये हो गया। और फिर एक्स बटा पंद्रह के हिसाब से चलता है तब क्या होता है कि पाँच मिनट वो जल्दी पहुंच जाता है। तो दोनों के समय में अंतर है, कोई एक फिक्स टाइम था, पहले दस मिनट लेट पहुंच रहा था, अब दस मिनट पहले पहुंच जा रहा है, अरे पाँच मिनट, तो ये दोनों को जोड़ देंगे, अंतर कितना है समय का, पंद्रह मिनट का, तो यही पंद्रह मिनट लगता है। बस इसे हल कर देना, एक्स बराबर सात दशमलव पाँच किलोमीटर आ गया।
अगला है सात पुरुष पाँच दिनों तक प्रतिदिन आठ घंटे काम करके एक काम पूरा कर सकते हैं। यदि प्रतिदिन दस घंटे काम करते हुए यह काम सात दिनों में पूरा करना है तो कितने पुरुषों की आवश्यकता होगी? फार्मूला लगा देना है कौन सा, तो बस सबसे प्रमुख फार्मूला है एम वन डी वन गुना टी वन बराबर एम टू गुना डी टू गुना टी टू, यानी सात गुना पाँच गुना आठ बराबर एम टू गुना दस गुना सात। सबका मान दिया हुआ था, बस मान रख दिए थे फार्मूला में। एम टू बराबर हो जाएगा सात गुना पाँच गुना आठ बटा दस गुना सात बराबर कितना हो जाएगा, चार घंटे। आंसर हमारा आ जाएगा ऑप्शन सी, चार घंटे। अगला प्रश्न है कि संविधान सभा ने खाली स्थान को भारत के संविधान को अपनाया है, कब अपनाया है? इसका सही जवाब हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान को अपनाया है। 24 जनवरी क्या है, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुआ, जिस पर कितने लोगों ने, दो सौ चौरासी लोगों ने साइन किया। क्या है, दो सौ चौरासी लोगों ने साइन किया। प्रथम भारतीय एम एन रॉय ने, जिन्होंने सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौंतीस में संविधान सभा की जो है वो मांग की और भारत के संविधान को आधिकारिक रूप से कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव पर संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया। संविधान सभा के जो है 6 दिसंबर, एक 6 दिसंबर आता है, 6 दिसंबर 1946 को गठन किया गया। इसका जो है गठन कैबिनेट मिशन योजना 1946 के प्रावधान के तहत किया गया था। और संविधान सभा की पहली आधिकारिक बैठक जो है कब हुआ था, तो 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को सच्चिदानंद सिन्हा की पहली बैठक के तौर पे अस्थायी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था, जबकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को ग्यारह दिसंबर, 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया। तो तीन चार जो डेट है वो प्रमुख है। 24 जनवरी 1950 को जो है वो क्या हुआ था, तो इसे 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुआ। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या है यह संविधान सभा अपनाया गया। 6 दिसंबर 1946 को जो है गठन हुआ। 9 दिसंबर की पहली बैठक हुआ। 11 दिसंबर को अस्थायी रूप से राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया। तो ये डेट जो है काफी कंफ्यूजन रहता है या काफी इंपॉर्टेंट भी है। भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोदी गई, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रानीगंज में। कहाँ खोजी गई, तो रानीगंज। रानीगंज में कोयला खनन कार्य जो है 1774 ईस्वी में शुरू की गई थी। लोहा को उद्योगों की जननी भी कहा जाता है और भारत में अधिकांश कोयला लगभग अंठानवे परसेंट गोंडवाना क्रम की शैलों से प्राप्त होता है। झारखंड का झरिया जो है भारत का सबसे बड़ा कोयला खनन क्षेत्र है।
जुलाई 2024 में भारत ने किस देश के साथ जैविक उत्पादों के व्यापार के लिए समझौता किया है? जैविक उत्पादों के व्यापार के लिए, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ताइवान के साथ। किसके साथ? ताइवान के साथ। भारत और ताइवान ने जैविक उत्पादों के लिए पारस्परिक मान्यता समझौते का कार्यान्वयन किया है। म्यूचुअल रिकॉग्नाइजेशन एग्रीमेंट एमआरए का कार्यान्वयन किया है। यह समझौता दोनों देशों के लिए एक ऐतिहासिक उपलब्धि है, क्योंकि यह जैविक उत्पादों के लिए पहला द्विपक्षीय समझौता है। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, राष्ट्रपति। कौन? राष्ट्रपति करता है। संविधान सभा के अनुच्छेद जो है 148 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के स्वतंत्र पद की व्यवस्था की गई है। यह भारतीय लेखा परीक्षक और लेखा विभाग का जो है वो मुखिया होता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। इसका कार्यकाल जो होगा वो कितने? छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले होगा कि आयु तक होगा। सितंबर 2024 के अनुसार जो है कैग के प्रमुख जो है वो कौन है? तो वो है गिरीश, गिरीश चंद्र मुर्मू। क्या है? गिरीश चंद्र जो है मुर्मू है। इसके कैग के नए अनुसार जो है प्रमुख पद पे कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू, सितंबर 2024 तक के अनुसार। अगला है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकाल हो, होता है? भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकाल होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीन प्रकार के होता है। क्या है? तीन प्रकार के। भारतीय संविधान के भाग 18 में क्या है? भाग 18 के अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर 360 तक में आपातकाल से संबंधित है। और भारतीय संविधान में राष्ट्रीय आपातकाल का जो है बाइमर गणराज्य यानी जर्मनी से लिया गया है। कहाँ से? जर्मनी से लिया गया है। और तीन प्रकार के कौन-कौन होता है? एक होता है अनुच्छेद तीन सौ बावन में, और ये होता है राष्ट्रीय आपातकाल। क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल। एक होता है अनुच्छेद 356 में, यह होता है राज्य में, राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होना, राष्ट्रपति शासन लागू होना। और एक होता है अनुच्छेद, अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल। क्या है? वित्तीय आपातकाल, क्या है? वित्तीय आपातकाल। भारत में अब तक वित्तीय आपातकाल लागू नहीं हुआ है और वित्तीय आपातकाल भारतीय संविधान में अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारत में राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ इक्यावन में सर्वप्रथम पंजाब राज्य में भार्गव सरकार के विरुद्ध लगाया गया था। और भारत में राष्ट्रीय आपातकाल कब कब लगा था? उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और 1975 में लागू हुआ था, यानी तीन बार लागू भी हो चुका है। अगला प्रश्न है कि लिएंडर पेस का संबंध है, और इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉन टेनिस से। क्या है? लॉन टेनिस से संबंध है। रोजर फेडरर, सानिया मिर्जा, नोवाक जोकोविच, मारिया शरापोवा ये भी जो है वो टेनिस खेलते हैं। अगर टाइगर वुड्स और जीव मिल्खा सिंह की बात किया चल किया जाए तो ये गोल्फ खेलते हैं। क्या है? गोल्फ। अब भाविनी बेन पटेल का काफी नाम है टेबल टेनिस। निशानेबाजी में अवनी लेखरा, अभिनव बिंद्रा का नाम आता है। साजन प्रकाश और श्री हरि नटराजन तैराकी में आजकल काफी जो है वो नाम आ रहा है न्यूज में। अगला है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अमृतसर में हुआ था। क्या है? अमृतसर में हुआ था। रॉलेट एक्ट जो काला कानून के नाम से भी जाना जाता है, इसका राष्ट्रव्यापी विरोध हुआ। रॉलेट एक्ट का विरोध करते हुए डॉक्टर सतपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को गिरफ्तार कर लिया गया था। इन दोनों को कैद के विरोध में जालियांवाला बाग में सम्मेलन हो रहा था। बैसाखी पूर्णिमा के कारण भीड़ काफी बढ़ गई। मार्शल लॉ लागू होने के कारण जनरल ओ डायर ने गोली चलाने का आदेश दे दिया। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए, जबकि प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार कम से कम हजार व्यक्ति मारे गए थे। सरकार ने इस घटना की जांच के लिए हंटर समिति का जो है वो गठन किया था। कांग्रेस ने मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में जांच समिति बनाया। लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओ डायर को उधम सिंह ने लंदन में जाकर 1940 में गोली मार दी। जनरल ओ डायर को स्वदेश में अनेक उपाधि और पुरस्कार दिए गए थे, यानी इंग्लैंड में उन्हें काफी जो है पुरस्कार और उपाधि दिए गए थे। अगला है, किसी कूट भाषा में फ्रेंड को इस तरह लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में पीस को कैसे लिखा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एफ से जो है वो जी गया प्लस एक है, आर से जो है वो क्यू गया, तो आर से भी क्यू गया तो एक माइनस हो गया, क्योंकि क्यू और आर होता है। आई से जो है वो जे गया प्लस एक हो जा रहा है, यानी यहाँ पर सीरीज देख रहे हैं प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक, इस तरह के ये सीरीज चल रहा है। तो पीस को अगर हम देखेंगे तो पी से प्लस वन जो होगा वो क्यू होगा और ई से माइनस एक जो होगा वो होगा डी हो जाएगा। इसी तरह ए से प्लस वन जो होगा बी होगा और सी से माइनस एक जो होगा वो क्या होगा, बी होगा। और लास्ट में जो होगा कौन सा है, सी है, सी से माइनस एक जो है वो बी गया और ई से जो है माइनस क्या, ई से प्लस वन जो होगा वो एफ होगा। क्या है, एफ होगा। यानी हमारे आएगा Q D B B F. Answer जो हमारा सोलह क्या आ जाएगा वो डी हो जाएगा। निम्नलिखित आकृति में कितने त्रिभुज है, यहाँ त्रिभुज काउंट करना है, एक एक त्रिभुज काउंट कीजिए, ये हो जाएगा एक त्रिभुज, ये होगा दूसरा त्रिभुज, उसके बाद फिर होगा ये बड़ा वाला त्रिभुज, तीन त्रिभुज ऊपर हो गया, उसके बाद ऊपर से ये चार त्रिभुज, इसी तरह ये पांच हो जाएगा, उसके बाद ये पूरा वाला जो हो जाएगा ये छः त्रिभुज, फिर और आइए यहाँ से ये हो जाएगा सात त्रिभुज, यहाँ से ये हो जाएगा आठ त्रिभुज। फिर ये हमारे पास हो जाएगा यहाँ, ये जो हो जाएगा नौ त्रिभुज, ये दस त्रिभुज, ये बड़ा वाला ग्यारह त्रिभुज, फिर ये बारह त्रिभुज, ये तेरह हो जाएगा, इस तरह चौदह होगा, ये यहाँ पर पंद्रह होगा। जब कीजिएगा तो आंसर जो हमारा आ जाएगा कितना त्रिभुज का, पंद्रह। आंसर सबसे ज़्यादा भी कौन दिया हुआ ए में पंद्रह, तो हमारा एग्जैक्टली सही भी है क्योंकि हम लोग पंद्रह काउंट भी किए। आंसर हमारा हो जाएगा ए पंद्रह। कथन एवं निष्कर्ष का प्रश्न है कि कुछ कटोरियां कप है। अगर मान लिया कि ये कटोरियां हैं, कटोरियां, तो कुछ कटोरियां जो है वो कप है, ये हो जाएगा कप। क्या है, कप। उसके बाद कह रहा है सभी कप जो है वो गिलास है, सभी कप जो है वो क्या है, गिलास है, तो यहाँ हो जाएगा ये गिलास। उसके बाद कुछ गिलास थाली है, कुछ गिलास जो है ये हो जाएगा थाली है, ये थाली है। और अगला कह रहा है कि सभी थालियां जो है वो बर्तन है। क्या है, बर्तन है, बर्तन है। सभी कटोरियां बर्तन नहीं हो सकती है। क्या ये हो सकता है? उससे पहले हमें एक और रूप देखना होगा। क्या है, एक और रूप देखना है क्योंकि इसमें एक अलग से निष्कर्ष निकला हुआ है। दूसरा किस तरह बना सकते हैं, ये अगर मान लिया कि क्या होगा, कटोरी होगा। क्या है, कटोरी होगा, तो ये हो जाएगा क्या है, कप। क्या है, कप हो जाएगा। और ये हो जाएगा गिलास। क्या है, गिलास हो जाएगा। और जैसा कि हम लोग थाली को देखे थे, ये हो जाएगा थाली। लेकिन जो लास्ट में स्टेटमेंट कह रहा था कि सभी थालियां बर्तन है, ये इस तरह भी तो हो सकता है, बर्तन अगर क्या है ये कर दे पूरा तो ये भी बन सकता है। अब कह रहा है सभी कटोरियां बर्तन नहीं हो सकती है, सभी कटोरियां बर्तन नहीं हो सकती। अगर पहला से देखते हैं तो बिल्कुल बर्तन नहीं हो सकती, ये सही हो सकता था, लेकिन सभी कटोरियां बर्तन भी तो हो सकती है। जब जब भी हमारा निष्कर्ष में शक्ति है क्या है कि मैं भी अगर कंडीशन आ रहा है तो हमें दो फिगर बनाकर देखना ही होगा। यहाँ इससे गलत हो जा रहा है। और सभी गिलास बर्तन नहीं हो सकते, यानी गिलास जो है सभी बर्तन हो भी सकते हैं और यहाँ से नहीं भी हो सकते हैं। हमारा ये भी स्टेटमेंट पूरी तरह सही नहीं है, निष्कर्ष सही नहीं है। आंसर जो हो जाएगा ना तो निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष जो है वो दो अनुसरण करता है। अगला है एक परिवार में जो है वो सात सदस्य है। क्या है, सात सदस्य है, B C D E F G और एच। अब यहाँ कह रहा है कि एच जो है डी की इकलौती बहू है। एच जो है वो क्या है, तो वो है डी की इकलौती बहू है, यानी यहाँ एच हो जाएगा, ये हो जाएगा डी, इकलौती बहू है। क्या है, इकलौती बहू है, इकलौती बहू है कौन है, तो वो है एच और ये हो जाएगा डी। उसके बाद कह रहा है कि ई सी की बहन है, ई जो है वो सी की बहन है, ई कोई है जो सी की बहन है, क्या है, बहन है। सी उस एफ का इकलौता पुत्र है, सी जो है उस एफ का इकलौता पुत्र है, ये हो जाएगा पुत्र है, इकलौता पुत्र है जो कि डी की पत्नी है। क्या है? डी की पत्नी है, यानी यहाँ एफ और डी जो है पति पत्नी है। क्या है? पति पत्नी है। उसके बाद कह रहा है एच के पुत्र बी और जी है। एच का जो है वो पुत्र है, कौन है? एक तो बी है और एक जी भी है, यानी ये दोनों जो है वो क्या है? भाई है। क्या है? भाई है। एच के पुत्र बी और जी है। जी का एफ से क्या संबंध है? जी का एफ से संबंध बताना है। क्या है? एफ से जो है वो संबंध बनाना है। अब यहाँ पर देखिए कि डी जो है उसका इकलौती बहू जो है एच है और इसका दो गो बेटा है और इसका पति है, तो यहाँ भी एक पुत्र है, तो ये जो होगा सी और एच जो होगा ये सब क्या होगा? ये हो सकता है ना कि भाई हो या पति पत्नी हो, क्या नहीं, ये भी इकलौता पुत्र है, ये भी इकलौती बहू है, तो ये मैंने क्या हुआ? पति पत्नी है। क्या है? पति पत्नी है। ये पति पत्नी है, तो यहाँ पर सी की जो ये है तो इसका भी ये कुछ क्या हो जाएगा? पुत्र हो जाएगा। तो कह रहा है जी का एफ से संबंध है, जी का एफ से, तो ये जो हो जाएगा ये पोता हो जाएगा, क्योंकि बेटा का पुत्र जो होता है वो पोता होता है। आंसर जो हमारा हो जाएगा उन्नीस के सी हो जाएगा। दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और वह संख्या चुने जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो यहाँ पर जो है तेईस गुना तीन करते हैं तो उनहत्तर आ जाता है, सत्ताईस गुना पाँच करते हैं सात पचे पैंतीस के पाँच तीन पाँच दस तीन तेरह ये आ रहा है, तो गुना सात कर दीजिए, इस सात होगा, सतिया इक्कीस दो सौ सत्रह। आंसर जो हमारा आ जाएगा वो डी आ जाएगा। क्या है? डी आ जाएगा। चलिए, क्रिकेटर खिलाड़ी मानव जाति, तो मानव जाति के तो अंदर ही आता है। अगर मान लिया कि ये ऊपर वाला मानव जाति करते हैं, मानव जातियां, तो इसी के अंदर जो है क्रिकेटर और खिलाड़ी दोनों आएंगे, तो ये हो जाएगा खिलाड़ी, खिलाड़ी के अंदर ही आते हैं क्रिकेटर। क्या है? क्रिकेटर। आंसर हमारा सी हो जाएगा। चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह समान है और एक का समान है। असमान शब्द का चयन करना है। यहाँ पर असमान शब्द की बात करते हैं तो रेनिन हो जाएगा, क्योंकि यकृत, अग्न्याशय और गुर्दा जो है ये सब शरीर का भाग है, जबकि रेनिन एक एंजाइम है जो अमाशय में उपस्थित एक ग्रंथि से स्रावित होता है, अतः रेनिन जो है असमान है। विभिन्न मोबाइल पीढ़ियां, इनके आरंभ वर्ष एवं तकनीक में कौन सुमेलित नहीं है। मोबाइल पीढ़ियां, आरंभ वर्ष और तकनीक की बात करते हैं। अगर बात करते हैं टू जी का, तो उसका आरंभ वर्ष जो है उन्नीस सौ तिरानवे था। क्या था? उन्नीस सौ तिरानवे था। तकनीक जो था वो क्या था? जीएसएम था। और उसके आवृत्ति बैंड भी अगर कहा जाए तो पच्चीस जो है वो मेगाहर्ट्ज था और गति जो था वो चौंसठ के बी पी एस था।
इस समय जो है वॉइस कॉल और लघु संदेश के लिए जाना जाता था। उसके बाद आया थ्री जी दो हज़ार एक में, डब्ल्यू सी डी में था, है ना, डब्ल्यू सी डी एम में था। इसका जो आवृत्ति बैंड की बात करें तो 25 मेगा हर्ट्ज ही था, लेकिन इसका स्पीड बढ़ गया था, तीन दशमलव एक एम बी पी एस हो गया था, एम बी पी एस हो गया था। फोर जी की बात करते हैं तो फोर जी दो हज़ार जो है कब लागू हुआ, तो ये 2009 में एल टी या बी मैक्स जो है इसका तकनीक था, और इसका जो था वो आवृत्ति बैंड कितना एक हज़ार मेगा हर्ट्ज था, एक हज़ार। इसका स्पीड जो था one G B P S हो गया था, क्या है one G B P S हो गया था। फाइव जी जो है, फाइव जी क्या है दो हज़ार तीन में आया, ये गलत है। फोर जी आया दो हज़ार नौ में, उससे पहले दो हज़ार तीन में कैसे फाइव जी आ सकता है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, क्या है गलत हो जाएगा। फाइव जी जो आया वो कब आया था, तो फाइव जी दो हज़ार अट्ठारह में आया, यहाँ पर हो जाएगा दो हज़ार अट्ठारह में आया। और फाइव जी का जो बैंडविड्थ था यानी आकृति बैंड था वो कितना था, तो वो तीस गीगा हर्ट्ज से लेके तीन हज़ार गीगा हर्ट्ज तक हुआ। और इसका गति जो आ गया वो दस जी बी पी एस आ गया, क्या है दस जी बी पी एस आ गया। अगला है इलेक्ट्रॉनिक वाहन में किस लिथियम आयन बैटरी के प्रकार का उपयोग किया जाता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा डी लिथियम टाइटेनियम का, क्या है लिथियम टाइटेनियम आयन बैटरी का उपयोग किया जाता है। सेलफोन, लैपटॉप, कैमरा में लिथियम कोबाल्ट का किया जाता है। बिजली उपकरण, चिकित्सीय उपकरण या अन्य उपयोगी उपकरण में जो है लिथियम मैग्नीज ऑक्साइड या लिथियम आयरन फास्फेट का उपयोग किया जाता है। लिथियम आयन बैटरी प्रौद्योगिकी के विचार पहली बार 1970 के दशक में प्रस्तुत किया गया था। कार्बन व्यापार संकल्पना का प्रतिपादन निम्न में से किसके तहत हुआ था? कार्बन व्यापार संकल्पना का प्रतिपादन, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्योटो प्रोटोकॉल। क्या है Kyoto protocol. Kyoto protocol carbon dioxide gas के उत्सर्जन को कम करने के लिए एक संधि हुआ था, और ये कब हुआ था, तो उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। और यह जो है 2005 ईस्वी में लागू हुआ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल काफी बार पूछा जाता है, ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है और वह लागू हुआ था उन्नीस सौ सतासी में। क्या है मॉन्ट्रियल लागू कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में, और यह उन्नीस सौ नवासी से पूर्णतः लागू हो गया। ग्रीन हाउस गैस पृथ्वी द्वारा परावर्तित पार्थिव दीर्घ अवरक्त किरणों को पुनः पृथ्वी पर भेज देता है, इससे पृथ्वी की सतह जो है वो क्या रहती है, गर्म हो जाती है। अगला है एक टंकी को एक घंटे चालीस मिनट में भरने के लिए पांच पाइपों की आवश्यकता होती है। यदि समान प्रकार के चार पाइपों का उपयोग किया जाए तो उसी टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? यानी क्या है, टंकी में भरने में लगेगा जो समय हो जाएगा वो हो जाएगा सौ गुना पाँच बटा चार यानी एक सौ पच्चीस मिनट। क्या है एक सौ पच्चीस मिनट। एक घंटा चालीस मिनट जो है, एक घंटा चालीस मिनट को हम लोग क्या कर लिए हैं, मिनट में बदल के ये सौ किया गया। तो वही है कि आंसर जो हमारे पास हो जाएगा 125 मिनट हो जाएगा, क्योंकि 100 मिनट भरने में जो पाइप को लगता है वो कितना होता है, पाँच पाइप को लगता है। तो चार पाइप को भरने में जो है वो लगेगा कितना, तो वही लगेगा 125 मिनट। आंसर जो हमारा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्या है, डी हो जाएगा। यदि एक घन के आकार के डिब्बे के सबसे लंबे विकर्ण की लंबाई रूट तीन सौ सेंटीमीटर है तो इसको आयत, इसका आयतन जो हमें ज्ञात करना है, इसका आयतन ज्ञात करना है। तो घन का विकर्ण बराबर होता है, घन का विकर्ण बराबर होता है कितना, रूट तीन सौ सेंटीमीटर जो कि दिया हुआ है, और ये होता है रूट तीन गुना भुजा बराबर कितना दिया हुआ है, दस रूट तीन, दस अंदर चला गया, सौ और सौ गुना तीन तीन सौ है, तो इसे बाहर निकाल दिया, दस रूट तीन हो गया। रूट तीन सौ को ही लिखे हैं दस गुना रूट थ्री, तो भुजा बराबर हमें निकल गया कितना, दस निकल गया। क्या है, दस निकल गया। अब कह रहा है कि इसका आयतन क्या होगा, तो आयतन बराबर हो जाएगा, आयतन बराबर हो जाएगा भुजा के क्यूब, क्या है, भुजा के क्यूब, यानी दस गुना दस गुना दस, यानी हो जाएगा कितना, एक हजार सेंटीमीटर क्यूब। आंसर जो है हमारा कितना आ गया, ए आ गया। क्या है, ए आ गया। अगला प्रश्न है कि दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त जो है वो क्या है, बारह है। निम्नलिखित में कौन सा उनका लघुत्तम समापवर्त कभी नहीं हो सकता है। अब यहाँ पर जो है दो संख्याओं का लसा और मसा जो है वो गुणक होता है, मतलब दो संख्याओं का लसा मसा का गुणक होता है। अगर मसा चार है तो ये हो सकता है कि आठ होगा, बारह होगा, सोलह होगा, जो भी होगा चार के गुणज होगा। उसी तरह बारह का गुणक जो है वो चौहत्तर कभी नहीं हो सकता। क्या है, चौबीस हो सकता है, साठ हो सकता है, अड़तालीस हो सकता है, लेकिन चौहत्तर जो है कभी नहीं हो सकता। तो आंसर हमारा जो हो जाएगा वो कौन सा होगा, ए होगा। यदि एक खोखले गोले को जिनके बाह्य और आंतरिक क्रमशः छह सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर है को पिघलाकर आठ सेंटीमीटर आधार का एक शंकु बनाया जाता है, इस शंकु की ऊंचाई कितनी है। अब खोखले गोले का आंतरिक त्रिज्या आर बराबर कितना हो गया, तो चार बटा दो यानी दो सेंटीमीटर, और बाह्य त्रिज्या आर कितना हो गया, छः बटा दो बराबर तीन सेंटीमीटर हो गया। अब कह रहा है शंकु की त्रिज्या कितनी है, आर वन, तो यह है आठ बटा दो बराबर चार सेंटीमीटर। तो यहाँ प्रश्न से है कि खोखले क्या है, खोखले गोले का आयतन, आयतन बराबर हो जाएगा किसका, शंकु का आयतन। क्या है, शंकु का आयतन। बस यहाँ पर से मान निकाल देना है। खोखले गोले का आयतन तो चार बटा three pi capital R cube minus small R cube बराबर हो जाएगा वन बाई थ्री, शंकु का आयतन one by three pi R one square H हो जाएगा। क्या है, एच हो जाएगा।
अब यहाँ से ऊंचाई निकालना है, एच निकालना है, तो सबसे पहले मान रख दीजिए, तीन तीन नीचे वाला को हटा दीजिए, पाई पाई को भी हटा दीजिए, ये सब कैलकुलेशन बढ़ाने वाला। हमारे पास आ गया चार गुना सत्ताईस माइनस आठ बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आर, आर वन कितना दिया हुआ है चार, तो चार चार सोलह, सोलह एच दिया हुआ है, एच बराबर हो जाएगा उन्नीस बटा चार बराबर चार पूर्णांक तीन बटा चार सेंटीमीटर। आंसर जो हो जाएगा उनतीस के सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि कॉस ए माइनस बी बटा कॉस ए प्लस बी बराबर आठ बटा तीन है तब टेन ए टेन बी का मान क्या होगा। तो इसे हम लिख सकते हैं cos A minus B into cos, into नहीं प्लस में कर देते हैं कॉस ए प्लस बी, नीचे वाला को पर जोड़ रहे हैं क्योंकि योगांतर अनुपात कर रहे हैं, तो cos A plus B minus cos A plus B इस तरह लिखेंगे तो ये हो जाएगा आठ प्लस तीन, ये हो जाएगा आठ माइनस तीन। अब ऊपर वाला जो cos A minus B plus cos A plus B का जो होता है वो टू जो होता है क्या होता है two cos, two cos A into cos B को ये तोड़ के लिखा गया है, और नीचे वाला को जो हो जाएगा कितना बटा two sine A into sine B बराबर ग्यारह बटा पाँच। उलट दीजिए दो दो काट के, sine A into sine B बटा cos A into cos B बराबर पाँच बटा ग्यारह। ये इसका मान हो जाएगा टेन है, इसका भी हो जाएगा टेन बी, यानी tan A into tan B बराबर हो गया पाँच बटा ग्यारह, पाँच बटा ग्यारह आंसर में हो जाएगा ए में हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर है कि एक मकान की खिड़की से एक झंडे के शिखर का जो है वो उन्नयन कोण साठ डिग्री है। क्या है, उन्नयन कोण साठ डिग्री है तथा इसके आधार का अवनमन कोण जो है वो तीस डिग्री है। यदि मकान में से झंडे की क्षैतिज दूरी जो है छः मीटर है तो झंडे की ऊंचाई ज्ञात करें। तो मान ले के कह रहा है कि यहाँ पर एक झंडे के शिखर का उन्नयन कोण, यहाँ पर झंडा लगा हुआ है और वो खिड़की से देख रहा है, यहाँ से देख रहा है, यहाँ से देखने पर ये साठ डिग्री का कोण बना रहा है। क्या है, साठ डिग्री का है उन्नयन कोण बना रहा है। लेकिन वही है आधार से जो बन रहा है, यहाँ से आधार से ये बन रहा है, क्या है यहाँ देख कर सकते हैं, ये बन रहा है अवनमन कोण, ये तीस डिग्री का, क्या है तीस डिग्री। और ये जो दूरी है, ये दूरी दिया हुआ है छः मीटर, क्या है छः मीटर दिया हुआ है, तो ये भी जो दूरी हो जाएगा वो छः मीटर है। अगर मान लेते हैं ए है, डी है, ई है, बी है, सी है, बी सी छः दिया हुआ है, तो ई डी भी बराबर छः मीटर है। अब यहाँ से झंडा का जो है ऊंचाई जो हो जाएगा कितना, ए बी है, तो त्रिभुज जो है ए ई डी में टेन सिक्सटी डिग्री बराबर हो जाएगा ए ई बटा ई डी हो जाएगा, यानी रूट थ्री बराबर हो जाएगा ए ई बटा छः, ए ई बराबर जो हो जाएगा छः रूट थ्री मीटर। त्रिभुज बी डी ई में जो है वो कितना हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री बराबर बी ई बटा ई डी, क्या है ई डी, तो वन बाई रूट थ्री बराबर हो जाएगा बी ई बटा सिक्स, क्या है बी ई बटा सिक्स। तो हमारे पास जो आ गया बी ई बराबर कितना हो गया, ये आ गया दो रूट तीन, क्या हो जाएगा दो रूट तीन आ गया। तो यहाँ से हमें कर देना है झंडे की ऊंचाई जो हो जाएगा वो कितना होगा ए ई प्लस ई बी, यानी छः रूट थ्री प्लस दो रूट थ्री हो जाएगा कितना आठ रूट थ्री, क्या है आठ रूट थ्री। आंसर कौन सा हो जाएगा, तो आंसर हमारा इकतीस का जो है वो सी होगा। चलिए अब बत्तीस नंबर प्रश्न पे कि आइए एस त्रिभुज ए बी सी के अर्ध परिमिति को निरूपित करें जिसमें बी सी बराबर ए, सी ए बराबर सी। यदि एक जो है वृत्त क्रमशः डी एफ पर भुजाओं बी सी ए बी को स्पर्श करता है तो बी डी बराबर क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक फिगर जो है त्रिभुज ड्रॉ कर लेना है। ये जो है ये त्रिभुज है, इसमें अंदर कोई एक वृत्त है, क्या है एक अंदर जो है वो वृत्त है जो टच कर रहा है कहाँ पर, ये डी पर, ये एफ पर और ई पर, क्या है ई पर जो टच कर रहा है। ए और बी और सी जो है वो त्रिभुज है। सी यानी ये सी है, ये बी सेंटीमीटर है और ये ए सेंटीमीटर है। टच कर रहा है कहाँ पर, ई पर, एफ पर और डी पर। अगर टच करेगा तो यहाँ पर जो होगा, अगर मान लिया कि ये अगर एक्स है तो ये होगा जेड, ये है एक्स है तो ये हो जाएगा वाई, और ये वाई है तो ये हो जाएगा जेड हो जाएगा, क्या है जेड हो जाएगा। अब यहाँ से हमें निकालना होगा कि टू एस बराबर होता है A plus B plus C होता है, यानी two into X plus Y plus Z बराबर A plus B plus C होगा। X plus Y plus Z बराबर होगा A plus B plus C बटा टू होगा, तो एक्स बराबर होगा A plus B plus C बटा two minus Y plus Z होगा, क्या है वाई प्लस जेड होगा। तो इसे लिख सकते हैं A plus B plus C बटा टू को क्या लिख सकते हैं, एस लिख सकते हैं, और ये जो है वाई प्लस जेड को लिख सकते हैं बी। तो आंसर जो हमारा होगा S minus B, S minus B, answer जो हो जाएगा बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी ई एफ समरूप त्रिभुज है जिनमें कोण ए बराबर तीस डिग्री, कोण सी बराबर पचास डिग्री, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, ए सी बराबर आठ सेंटीमीटर तथा डी एफ बराबर पचहत्तर सेंटीमीटर है, तो डी ई का जो है क्या करना है, मान हमें निकालना है। तो सबसे पहले हमें ए बी सी जो है एक त्रिभुज बनाते हैं।
ए बी सी है, इसका पाँच सेंटीमीटर जो है और ये है आठ सेंटीमीटर और ये तीस डिग्री है और ये कितना है पचास डिग्री है। एक जो और है वो है डी ई एफ है, ये जो है वो सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। यहाँ त्रिभुज जो है ए बी सी जो है वो सर्वांगसम है कितना डी ई एफ का। ए बी बटा हो जाएगा डी बराबर ए सी बटा हो जाएगा डी एफ, यानी हो जाएगा पाँच बटा डी ई बराबर आठ बटा सात दशमलव पाँच। तो डी बराबर निकल जाएगा पाँच गुना सात दशमलव पाँच बटा आठ, यानी चार दशमलव छः आठ। क्या है चार दशमलव छः आठ। आंसर हमारा आ जा रहा है डी। क्या आ जाए आंसर जो है वो डी आ जाएगा। विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम पारित किया गया, विशेष जो है आर्थिक क्षेत्र अधिनियम पारित किया गया और इसका सही जवाब हो जाएगा ए, मई 2005 में पारित किया गया। क्या पारित किया गया कब? मई 2005 में। अगला प्रश्न है कि भौगोलिक दृष्टि से भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ए, आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट जो है वो नॉर्थ तक। म्यांमार के साथ भारत के किन राज्यों की सीमाएं मिलती है म्यांमार के साथ? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा छत्तीस के ए, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। और ये कितना जो है म्यांमार के जो है वो कितना किलोमीटर सीमा की लंबाई है? तो इसकी जो लंबाई है वो है सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर, सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर। अगर सबसे ज़्यादा सीमा की लंबाई भारत है वो किसका है? तो वो है बांग्लादेश। क्या है? बांग्लादेश का कितना है? तो यह है चालीस सौ छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। अगर बात किया जाए उसके बाद चीन का आता है, चीन का कितना है? चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर आता है। पाकिस्तान के साथ कितना आता है? पाकिस्तान के साथ आता है तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर, तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर। उसके बाद नेपाल के साथ आता है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। म्यांमार के साथ आता है कितना? तो ये आता है सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर। और भूटान के साथ जो आता है वो आता है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। और सबसे कम जो आता है वो अफगानिस्तान के साथ आता है कितना? अफगानिस्तान के साथ आता है एक सौ छः किलोमीटर। क्या है? एक सौ छः किलोमीटर। कभी-कभी वो घटते क्रम में भी पूछ लिया जा सकता है। अगला है, बच्चों के लिए दुनिया का पहला मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम किसने प्रारंभ किया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कैमरून देश ने प्रारंभ किया। कैमरून देश की राजधानी जो है वो कहाँ है? तो ये है याओंडे। क्या है? याओंडे जो है कैमरून देश की राजधानी है और इसका मुद्रा जो है सी एफ ए है, सी एफ ए फ्रैंक है। कैमरून देश अफ्रीका महाद्वीप में अवस्थित है। अगला है, उस्ताद बिंदा खान का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से था? और इसका आंसर हो जाएगा डी, सारंगी से था। क्या था? सारंगी से था। अगर तबला की बात करें तो जाकिर हुसैन और लतीफ़ अहमद खान जो है वो वादक थे। सितार का प्रमुख थे पंडित रविशंकर और निखिल बनर्जी। बांसुरी की बात किया जाए, बहुत बार पूछा जाता है, तो हरिप्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष। बिस्मिल्लाह खां और अली अहमद थे सहनाई का।
अमजद अली खान और मुकेश शर्मा थे सरोद का। और एक संतूर के बारे में भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, शिव कुमार शर्मा एवं भजन सोपारी थे। निम्न में से कौन चाय उत्पादक राज्य नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा डी, राजस्थान। प्रमुख चाय उत्पादक क्षेत्र जो है ब्रह्मपुत्र एवं सुरमा घाटी, असम, दार्जिलिंग तथा जलपाईगुड़ी, पश्चिम बंगाल, नीलगिरी पहाड़ियां तमिलनाडु में है। चाय की पत्तियों को सुखाकर चाय जो है वो बनाई जाती है। अगला है हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? हम्बनटोटा, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्रीलंका में अवस्थित है हम्बनटोटा बंदरगाह। कोलंबो बंदरगाह भी श्रीलंका में है और त्रिकोमाली भी है श्रीलंका में है। चाबहार जो काफी ज्यादा आजकल न्यूज में था, तो चाबहार कहाँ है? तो वो है ईरान में। क्या है? ईरान में। ग्वादर, ग्वादर कासिम, ग्वादर कासिम ये सब जो है पाकिस्तान के बंदरगाह है। क्या है? पाकिस्तान के बंदरगाह है। सितवे के बारे में काफी न्यूज था, ये था म्यांमार में। क्या है? म्यांमार में। सवांग की बात करते हैं तो ये था इंडोनेशिया में, ये है जो है था नहीं इंडोनेशिया में, ये सब जो है ये बंदरगाह है। अगला है निम्नलिखित चार अक्षर समूहों में से जो है तीन अक्षर समूह किसी प्रकार से एक समान है और एक असमान है, असमान अक्षर समूह को चयन करना है। यहाँ से देखना है सी से एफ गया है प्लस दो है, एफ से जी गया है प्लस दो है, जी से आई गया है प्लस दो है, आई से के गया है प्लस दो है, सभी जो है प्लस दो किया गया है। बी में देखते हैं एम से जो है प्लस दो किया गया है तो ओ आया है, ओ से प्लस दो किया गया है तो क्यू आया है, क्यू से प्लस दो किया गया है तो एस है, और एस से प्लस दो किया गया है तो क्या है यू आया है। उसी तरह यू से डब्लू गया है प्लस दो है, डब्लू से वाई भी प्लस दो है, वाई से ए भी प्लस दो है, सी भी प्लस दो है, यानी सब जो है प्लस दो है। पी से हमें आर गया है, ये भी प्लस दो है, आर से टी गया है, ये भी प्लस दो है, लेकिन टी से जो डब्लू है ये प्लस तीन आ जा रहा है, और डब्लू से वाई जो है प्लस दो है, यानी एक जो है टी से डब्लू वही प्लस जो है तीन है, तो यानी हमारा जो असंगत है असमान है वो कौन है, वो डी आंसर हो जाएगा। लोहार, संदान, बढ़ई, और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी आर ई। लोहार जो है वो क्या करता है, उसका मुख्य औजार संदान होता है लोहार का, ताकि उसी प्रकार जो है अगर कहा देखा जाए तो बढ़ई का मुख्य औजार कौन सा है, तो वो है आरी। एक्स पंद्रह किलोमीटर दक्षिण में चला, पंद्रह किलोमीटर जो है वो दक्षिण में चला। उसके बाद कह रहा है बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, बाएं इधर हो जाएगा तो ये पंद्रह मीटर चला, और बाएं मुड़ा और आगे पंद्रह मीटर चला, क्या है आगे पंद्रह मीटर चला। वह शुरुआती स्थिति से कितनी दूर और किस दिशा में, तो यहाँ पर था शुरुआती में, अब इस दिशा में कितना है तो ये पंद्रह मीटर है, और किधर है तो पूरब की ओर है, क्या है पूरब की ओर। आंसर जो हमारा आ जाएगा वो बी हो जाएगा, क्या है बी हो जाएगा।
नीचे कथन एवं तर्क दिया हुआ है। कथन में कह रहा है क्या सरकार को शराब उत्पादन पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए? हाँ, इससे सड़क दुर्घटनाएं और कई अन्य स्वास्थ्य समस्याएं कम हो जाएगी, बिल्कुल सही। नहीं, यह निर्णय शराब उद्योग में नौकरियों को खत्म कर देगा, ये जो है वो सही नहीं है। तो आंसर जो हमारा हो जाएगा चौवालीस के वो कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। केवल तर्क एक जो है वो मजबूत है। दिए गए चार चित्रों में से तीन किसी न किसी रूप में संगत है, एक असंगत है। क्या है, एक असंगत है, तो हमें बताना है कि कौन सा जो है वो असंगत है। इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए जो है सही हो जाएगा। ये असंगत है। क्यों असंगत है भाई? तो ए में जो स्टार है वो दाईं तरफ है। क्या है, दाईं तरफ है। आप देख लीजिए दाईं तरफ है, जबकि यहाँ पर देखिएगा तो ये हो जाएगा, ये जो है ये हमारा बी में जो है वो कितना है, बाईं तरफ है, यहाँ भी बाईं तरफ है और यहाँ भी बाईं तरफ है। आप सर्किल के बीच वाला से पॉइंट से लीजिएगा तो ये हो जाएगा बाईं तरफ, ये भी यहाँ से लीजिएगा बाईं तरफ, ये भी यहाँ से लीजिएगा बाईं तरफ, लेकिन ये तरफ यहाँ होना चाहिए, लेकिन ये यहाँ है। तो आंसर हमारा ये हो जाएगा ए। निम्नलिखित में कौन सी उत्तराकृति पैटर्न प्रश्न आकृति में दी गई श्रृंखला को पूरा कर सकता है? तो छियालीस का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आकृति में जो चिन्ह देख रहे हैं ये है जो है वो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज दिशा में अपने स्थान को क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, अपने स्थान को घूमकर दो स्टेप क्लॉकवाइज आगे बढ़ रहा है। यानी एक अगर यहाँ है तो दूसरा यहाँ है, अगला भी क्या है, यहाँ है तो यहाँ है, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ और क्या हो जाएगा यहाँ, इससे यहाँ और यहाँ आ जाएगा, यानी यहाँ पर हो जाएगा। तो आंसर तो हमारे ए और बी में ही होना चाहिए। अब उसी तरह अगर इसको देखेंगे तो हमारा ये हो जाएगा, ये से यहाँ आया फिर यहाँ गया, अब जो है यहाँ आएगा, तो आंसर हमारा कौन सा हो जा रहा है, ये हो जाएगा, कौन सा, ए। और ये भी देखना है कि जो अंदर वाला चिन्ह है घूम के कहाँ कहाँ आ रहा है वो भी देखना है। क्या है, घूम के कहाँ कहाँ आ रहा है, तो यही होगा, क्योंकि इसमें ये इधर आ रहा है, होना चाहिए ये नीचे की ओर, तो ये हो जाएगा बी हो जाएगा। श्रृंखला में लुप्त संख्याएं एक्स और वाई ज्ञात करें और वाई एक्स का मान ज्ञात करें, यानी यहाँ पर लुप्त संख्या एक्स और वाई है ज्ञात करें और वाई माइनस एक्स का मान भी हमें ज्ञात करना है। तो 10, 30, 20, एक्स, 50, 150, बाई है, क्या है, बाई है। यहाँ से 10 गुना अगर 3 किए हैं तो 30 हुआ है, और 30 में से माइनस दस किए तो 20 होगा। अब क्या होगा, 20 गुना 3 करेंगे तो ये अगर 60 होता, 60 माइनस दस करते तो 50 होता, क्या होता, 50 होता। 50 गुना 3 किया गया तो डेढ़ सौ, डेढ़ सौ माइनस दस करेंगे तो कितना, 140 आएगा। तो 60 140 आ गया। बाई माइनस एक्स निकालने का रहा है, 140 माइनस 60 कितना हो गया, 80। आंसर हमारा हो जाएगा वो बी हो जाएगा। सैंतालीस का जो है वो बी हो जाएगा। प्रेशर कुकर, सॉस पैन आदि जैसी एल्युमिनियम की वस्तुओं को एनोडाइज यानी कलई क्यों किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, ताकि उन्हें जंग लगाने से बचा जा सके। क्या है? जंग लगाने से बचा जा सके। डीडीटी हमारे शरीर के किस ऊतक से में संचित होती है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, बसा में। डीडीटी हमारे शरीर के बसा ऊतक में संचित होता है। रासायनिक पदार्थों का खाद्य जल में संचयन जैविक आवर्धन कहलाता है। डीडीटी का पूरा नाम है डाइक्लोरोडायोफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन होता है। डीडीटी का निर्माण सर्वप्रथम पॉल मूलर ने किया था और यह जो है प्रबल कीटनाशक है। Optical character reader, optical character reader OCR किसका एक उदाहरण है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इनपुट डिवाइस का। क्या है? इनपुट डिवाइस का। आधुनिक कंप्यूटर की खोज 1946 में हुआ था और कंप्यूटर क्षेत्र में क्रांति जो है 1960 में आया था। क्या? 1960 में आया था। अगला प्रश्न है कि बिंदु ए दो तीन है, बी चार के है और सी छः माइनस तीन है, संरेखी है तो के का मान क्या होगा? तो अगर संरेखी है तो त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल वो कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। बस इसका कर दीजिए, क्षेत्रफल क्या होता है? Half into x one into y two minus y three plus x two बराबर होगा y three minus y one plus x three बराबर होगा y one minus y two equal to zero हो जाएगा। बस हमें मान रख देना है half into two into k plus three plus four minus three minus three plus छः three minus k equal to zero. जब इसे हल कीजिएगा तो ये होगा k plus three plus two minus छः plus three into three minus k equal to zero. तो के प्लस थ्री माइनस बारह प्लस नौ minus three k equal to zero minus two k बराबर जीरो, तो के बराबर जो हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। क्या है? जीरो। आंसर हमारा हो जाएगा ए आ जाएगा। बस क्या है, यहाँ त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर जीरो कर देना है क्योंकि संरेखी है कह रहा है, और ये जो है वो त्रिभुज का फार्मूला है। यदि समीकरण जो है दिया हुआ है beta into x plus one के स्क्वायर बटा three plus y plus two बटा बाई प्लस टू के स्क्वायर बटा फोर बराबर वन एक वृत्त है, तो बीटा का मान जो है वो ज्ञात करना है। क्या है? बीटा का मान ज्ञात करना है। तो वृत्त का जो समीकरण होता है वो क्या होता है? X square plus y square बराबर आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ दिया हुआ है बीटा एक्स प्लस वन के स्क्वायर बटा three plus y plus two के स्क्वायर बटा फोर इक्वल टू वन। जब बीटा का मान तीन बटा चार लेते हैं, बीटा का जो है मान तीन बटा चार लेने पर क्या है, लेने पर ये हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन बटा चार एक्स प्लस वन के स्क्वायर बटा तीन प्लस वाई प्लस टू के स्क्वायर बटा फोर इक्वल टू वन हो जाएगा। इसे कर सकते हैं एक्स प्लस वन के स्क्वायर बटा फोर प्लस वाई प्लस टू के स्क्वायर बटा फोर इक्वल टू वन हो जाएगा, यानी एक्स प्लस वन के square plus y plus two के स्क्वायर बराबर फोर। यह समीकरण जो है वो वृत्त का है, अतः अभीष्ट परिणाम बीटा बराबर जो है वो तीन बटा चार होगा। क्या है, तीन बटा चार होगा। के के किस मान के लिए समीकरण x प्लस टू वाई बराबर सात तथा टू एक्स प्लस के वाई बराबर चौदह जो है वो संपाती होंगे। क्या है, संपाती होंगे। तो यहाँ पर दिया हुआ एक्स प्लस टू वाई बराबर सात, तो x plus two y minus सात इक्वल टू जीरो, ये एक हो गया। एक है टू एक्स प्लस के वाई बराबर चौदह, से लिख सकते हैं two x plus k y minus चौदह बराबर जीरो, ये दूसरा हो गया। यहाँ ए वन बराबर वन है, बी वन बराबर टू है, सी वन बराबर माइनस सात है, ए टू बराबर दो है, बी टू बराबर के है, सी टू बराबर माइनस चौदह है। और जब सरल रेखा युग्म संपाती हो तो क्या हो जाता है, अगर संपाती हो तो ए वन बटा ए टू बराबर होता है बी वन बटा बी टू बराबर होता है सी वन बटा सी टू। तो बस बराबर कर देना, एक बटा दो बराबर दो बटा के बराबर माइनस सात बटा माइनस चौदह, के बराबर जो हो जाएगा चार। कैलकुलेट कीजिएगा, चार आ जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो वर्ष पहले ए की आयु यानी वर्षों में व्युत्क्रम और अब दो वर्ष बाद उसकी आयु के व्युत्क्रम का योग जो है वो दो बटा तीन है, तो ए की वर्तमान आयु जो है वो क्या होगा। माना कि ए की वर्तमान आयु कितना है, एक्स वर्ष है, दो वर्ष पहले, दो वर्ष पहले ए की आयु कितना हो जाएगा, एक्स माइनस टू हो जाएगा। दो वर्ष बाद क्या हो जाएगा, दो वर्ष बाद ये हो जाएगा एक्स प्लस टू। प्रश्न में कह रहा है one by x minus two plus one by x plus two, यानी कह रहा है कि ए की आयु व्युत्क्रम और अब से दो वर्ष बाद उसकी आयु के व्युत्क्रम का योग कितना हो जा रहा है, दो बटा तीन हो जा रहा है। बस इसे हल कर देना है, x plus two plus x minus two बटा एक्स स्क्वायर माइनस फोर बराबर दो बटा तीन, छः एक्स बराबर टू एक्स स्क्वायर माइनस आठ हो जाएगा, x square minus three x minus four equal to zero. यहाँ से क्या है, x square minus four x plus x minus four equal to zero, x minus four into x plus one equal to zero. यहाँ से जो एक्स का मान आ जाएगा चार और माइनस वन होगा, माइनस वन तो संभव ही नहीं है, हमारा चार जो है आंसर हो जाएगा कौन सा, बी हो जाएगा। अगर एक कमरा की लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः जो है एल बराबर थ्री एक्स प्लस दस तथा बी बराबर टू एक्स प्लस पाँच मीटर है एवं कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल जो है इतना मीटर स्क्वायर है, तो कमरे की ऊंचाई हमें ज्ञात करना होगा। एल दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, थ्री एक्स प्लस दस मीटर दिया हुआ है। बी बराबर दिया हुआ है टू एक्स प्लस पाँच जो है वो मीटर दिया हुआ है। चारों दीवारों का क्षेत्रफल जो हो जाएगा, क्षेत्रफल बराबर two into H into L plus B हो जाएगा। क्षेत्रफल दिया हुआ है कितना, साठ एक्स प्लस एक सौ अस्सी, टू गुना एच गुना three x plus ten plus two x plus five. जब इसे हल करेंगे तो टू एच बराबर जो हो जाएगा साठ एक्स प्लस एक सौ अस्सी, अब बटा हो जाएगा पाँच एक्स प्लस पंद्रह, क्या हो जाएगा पाँच एक्स प्लस पंद्रह हो जाएगा। यहाँ से आ जाएगा बारह कॉमन लेंगे, पाँच एक्स प्लस पंद्रह अब बटा ये हो जाएगा पाँच एक्स प्लस पंद्रह, ये ये कट जाएगा, बारह कॉमन आ गया, टू एच बराबर हो गया बारह, तो एच बराबर हो जाएगा छः, क्या है छः मीटर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आ जाएगा। छप्पन नंबर कह रहा है कि निम्न आंकड़ों में माध्यिका और माध्य के बीच अंतर ज्ञात करें। तो सबसे पहले आरोही क्रम में इसे सजा देते हैं, तीन पाँच आठ बारह चौदह पंद्रह बीस हो जाएगा, क्या है बीस हो जाएगा। अब इसके माध्यिका जो निकालेंगे, माध्यिका वो कितना है सात, कितना तीन, तीन छः एक सात टर्म है, सात प्लस एक बटा दो यानी आठवां पद जो है, आठवां पद आठ बटा दो माने चौथा पद, क्या है चौथा पद हो जाएगा। चौथा पद कितना है तो वो है बारह, तो एक तो हो गया बारह हमारे पास। माध्य बराबर क्या हो जाएगा, तो माध्य बराबर हो जाएगा सबके जोड़ के सतहत्तर आ रहा है, अब बटा सात यानी ग्यारह। अब कह रहा है कि माध्य और माध्यिका के बीच अंतर है, तो बारह माइनस ग्यारह बराबर एक हो जाएगा। आंसर जो हमारा हो जाएगा वो बी हो जाएगा, क्या है बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित को हल करना है, एक दिया हुआ है इसे हल करना है। तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो तीन दो गुना जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन दो अब प्लस जो है जीरो दशमलव तीन जीरो तीन दो, इतना बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 एक जीरो दो चार अब प्लस जीरो दशमलव जीरो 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 तीन दो बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 चार दो दो चार। आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सी। चलिए महत्तम समापवर्त निकालना है, पी बाई क्यू के रूप में दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा दो सोलह बत्तीस चौवन का जो है एच सी एफ निकालेंगे और नीचे जो है उसका नौ इक्यासी एक सौ सत्रह एक सौ नवासी के एल सी एम निकालेंगे। तो जब निकालेंगे तो हमारे पास ऊपर वाला दो आ जाएगा, नीचे आ जाएगा तिहत्तर सौ इकहत्तर। आंसर हमारा हो जाएगा कौन सा, अगर ऊपर से ही एच सी एफ निकालेंगे दो आ जाएगा, यहीं से हमें आंसर मिल जा रहा है कि डी होगा। गयासुद्दीन बलबन ने खाली स्थान शिष्टाचार के एक भाग के रूप में राजा को अभिवादन के सामान्य रूपों के रूप में सिजदा और पवस के रीति रिवाजों को शुरुआत की थी और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अदालत। क्या है अदालत। बलबन ने अदालत शिष्टाचार के एक भाग के रूप में सिजदा और पैबोस के रीति रिवाजों की शुरुआत किया था। सिजदा का अर्थ होता है सुल्तान के प्रभाव को स्वीकार करने के लिए घुटने पर बैठकर सम्राट के सामने सर झुकाना, और पैबोस का अर्थ है सुल्तान के पैरों को प्रतीकात्मक रूप से चूमकर उसकी शक्ति की सराहना करना।
पैबोस की शुरुआत पर्सिया यानी ईरान से हुई थी, जहां व्यक्ति को सुल्तान के आगे झुककर उनके पाँव चूमने होते थे। बलबन जो है ईश्वरीय राज में विश्वास करता था, वह खुद को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिछाया समझता था। बलबन ने दीवान आरिज यानी दीवान अर्ज नामक एक व्यवस्थित सैन्य विभाग का गठन किया था और इमाद उल मुल्क को प्रथम ये, ये पद सौंपा गया था। चलिए अगला है चौंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? इसका सही जवाब हो जाएगा ए, अमेरिका में किया गया है। क्या है? अमेरिका में किया गया है। उन्नीसवां गुटनिरपेक्ष नैम शिखर सम्मेलन 2024 कंपाला युगांडा में किया गया था। उनतीसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जो है कॉप 29 2024 ये कहाँ किया गया है? तो बाकू में किया गया। क्या है? बाकू अजरबैजान में किया गया है। पचासवां जो है वो जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 जो है अपुलिया के फसाने शहर इटली में किया गया है। और उन्नीसवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 रियो डी जेनेरिया ब्राजील में किया गया। ये सब जो है इंपॉर्टेंट है। भारत के निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के अंत तक देश में पांच आईआईटी स्थापित किए गए? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दूसरी। क्या है? दूसरी पंचवर्षीय योजना में उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच चला था। और वर्तमान में जो है वो तेईस आईआईटी है। क्या है? तेईस आईआईटी है। आईआईटी मुंबई की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था और आईआईटी कानपुर की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। आईआईटी मद्रास की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। आईआईटी दिल्ली की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। यानी ये दिल्ली में हुआ है, ये मद्रास, ये कानपुर और ये मुंबई। अगला है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर बार की स्थापना कब हुई थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। एटॉमिक एनर्जी एक्ट के तहत तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन को बॉम्बे जो है ट्रॉम्बे में हुआ था बार की स्थापना। इसका नामकरण बार के रूप में जो आया उन्नीस सौ सड़सठ में आया। क्या है? उन्नीस सौ सड़सठ में आया। बार का जो प्रथम रिसर्च रिएक्टर था वो अप्सरा था, वो उन्नीस सौ छप्पन में खुला था। क्या है? उन्नीस सौ छप्पन में खुला था। अब बार का प्रथम एनर्जी रिएक्टर जो है तारापुर में उन्नीस सौ उनहत्तर से चालू हुआ था। तो आंसर जो हमारा हो जाएगा सी। शांत घाटी बचाओ का नारा किसने दिया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा तिरसठ के ए हो जाएगा, सुगाथा कुमारी ने। शांत घाटी बचाओ का नारा जो है सुगाथा कुमारी ने दिया था। शांत घाटी केरल में नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जो जैव विविधता के लिए जो है वो विख्यात है। शांत घाटी में लंबी पूंछ वाले मकाऊ बंदर पाए जाते हैं, जिसे दुर्लभ प्रजाति भी समझा जाता है। शांत घाटी आंदोलन का प्रणेता जो है सुगाथा कुमारी एक विख्यात कवित्री थी। मेधा पाटेकर का संबंध जो है वो नर्मदा बचाओ आंदोलन से है। बाबा आमटे आनंद का जो है वन आश्रम से संबंधित है। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश पुरुष साक्षरता दर सबसे अधिक है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल का है। और केरल के साक्षरता दर कितना है? तिरानवे दशमलव नौ एक परसेंट है, तिरानवे दशमलव नौ एक परसेंट है। और पुरुष साक्षरता की बात करें तो छियानवे दशमलव जीरो दो परसेंट है। ये है पुरुष का है। क्या है? पुरुष का है।
जब राज्यसभा के सभापति का पद रिक्त हो तो उसके कर्तव्यों का पालन निम्नलिखित में किसके द्वारा किया जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, राज्यसभा के उपाध्यक्ष के द्वारा। क्या है? उपाध्यक्ष के द्वारा। राज्यसभा की संरचना जो है अनुच्छेद 80 के तहत किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि नाइटिंगेल शब्द के अक्षरों द्वारा कौन सा शब्द का गठन नहीं किया जा सकता है? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, एंगल। क्या है? ईगल जो है वो नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसमें ई दो बार आया है। क्या है? ई जो है वो दो बार आया है। कथन एवं धारणाएं हैं। कथन है, सरकार ने शहर के सभी निजी कॉलेजों को यह निर्देश दिए हैं कि वह कम से कम अगले तीन वर्षों तक वर्तमान शुल्क में कोई वृद्धि न करे। धारणा है, निजी कॉलेजों के अधिकारी शायद सरकार के निर्देशों को पालन न करें क्योंकि वे सरकारी निधियों पर निर्भर नहीं है। दूसरा, शहर के निजी कॉलेजों में पढ़ने वाले छात्रों के माता पिता फिर भी अधिक शुल्क देने के लिए उत्सुक हो सकते हैं। और इसका सही आंसर हो जाएगा ये दोनों धारणा एक और दो निहित नहीं है। क्या है? निहित नहीं है। सात व्यक्ति है और कह रहा है कि कोई भी दो व्यक्ति का व्यवसाय जो है समान नहीं है क्योंकि यह सब सातों क्लर्क, पीओ, IT अधिकारी, अर्थशास्त्री, डॉक्टर, वकील और ड्राइवर के रूप में काम कर रहे हैं और कोई भी दो व्यक्तियों का व्यवसाय समान नहीं है। सी क्लर्क के रूप में काम करता है। सी जो करता है वो किस रूप में करता है? वो क्लर्क के रूप में काम करता है। ए अर्थशास्त्री या डॉक्टर के रूप में काम नहीं करता है। ये जो है वो अर्थशास्त्री या डॉक्टर के रूप में काम नहीं कर रहा है, तो हो सकता है पीओ या ड्राइवर कोई भी हो सकता है। ले यहाँ देखते हैं, इस लाइन को रहने देते हैं। ई अर्थशास्त्री या डॉक्टर नहीं है। ई जो है वो अर्थशास्त्री और डॉक्टर नहीं है। ई भी है तो अर्थशास्त्री डॉक्टर नहीं है। बी ड्राइवर या अर्थशास्त्री या डॉक्टर या पीओ के रूप में काम नहीं कर रहा है, तो हमारे पास जो बी आ जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? बी जो है वो वकील हो सकता है। क्या है? वकील हो सकता है। एफ आईटी अधिकारी के रूप में काम करता है। एफ की अगर हम बात करते हैं, एफ जो है वो आईटी अधिकारी है। क्या है? आईटी अधिकारी कहता है। डी डॉक्टर या पीओ नहीं है, तो डी अगर डॉक्टर है पीओ नहीं है तो ये अर्थशास्त्री है। क्या है? अर्थशास्त्री है। अब ए जो है या तो पीओ हो सकता है या ड्राइवर हो सकता है। क्या है? ड्राइवर हो सकता है। ई भी हो जाएगा, वो क्या हो सकता है? पीओ हो सकता है या क्या हो सकता है? ड्राइवर हो सकता है। क्या? ड्राइवर हो सकता है। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन पीओ के रूप में काम कर रहा हो सकता है, तो यहाँ पर ए और ई होगा, तो आंसर ई में नहीं है तो ए हो जाएगा, यानी बी सही आंसर हो जाएगा। कथन जो है एक दिया हुआ है, इससे हमें निष्कर्ष निकालना है। तो टी लेस एंड इक्वल देन ये असत्य है। क्या है? असत्य है। आप इसमें से देख रहे हैं कि टी छोटा है एन से, ये बिल्कुल जो है वो ये असत्य है। एम लेस देन एल है, बिल्कुल ये सत्य है। एम जो है यहाँ पर देखिए, एम यहाँ से देखने से पता चल जा रहा है कि एल बड़ा है एम छोटा है, तो आंसर जो हमारा उनहत्तर के हो जाएगा वो बी हो जाएगा। क्या है? बी हो जाएगा। केवल निष्कर्ष सेकेंड जो है वो तर्क संगत है।
दिए गए विकल्पों में से असंगत को चुनना है, इसमें से असंगत कौन है ये चुनना है। तो सत्तर के जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। सी को छोड़कर सभी विकल्प पहले अक्षर से दूसरे अक्षर में जाने पर स्थानीय मान में वृद्धि हो रहा है। क्या है? वृद्धि हो रहा है। बी से डी बढ़ रहा है, ओ से यू बढ़ रहा है, आई से एम बढ़ रहा है, टी से एल जो है यहाँ पर क्या हो रहा है? घट रहा है। तो आंसर होगा सी। विकल्पों में असंगत वृक्ष वन, घंटा मिनट, वाक्य शब्द, कक्षा छात्र। सही आंसर जो हो जाएगा इकहत्तर के वो हो जाएगा ए, वृक्ष वन हो जाएगा। क्या है? वृक्ष वन। वृक्ष वन को छोड़कर अन्य सभी बड़े भाग से छोटे भाग में व्यवस्थित किया गया है। तब वृक्ष जो है वो वन जो है ये छोटे से बड़े में किया है। घंटा बड़ा है, मिनट छोटा है, वाक्य जो है बड़ा है, शब्द छोटे है, कक्षा बड़ा है, छात्र उसमें छोटा चीज है, लेकिन वृक्ष छोटा है, वन बड़ा है। अनीता उत्तर दिशा की ओर चार किलोमीटर चलती है, बाईं ओर मुड़ती है और दो किलोमीटर चलती है, दो किलोमीटर चलती है, फिर वह दाईं ओर मुड़ती है और पाँच किलोमीटर कितना मुड़ती है और पाँच किलोमीटर चलती है। क्या है? पाँच किलोमीटर चलती है। वह शुरुआती बिंदु से किस दिशा में खड़ी है? यहाँ पर उल्टा चले हैं तो सबसे पहले कहाँ चलना है? उत्तर दिशा में। यहाँ से उत्तर दिशा में चार किलोमीटर चलिए, उसके बाद बाईं ओर मुड़िए और कितना दो किलोमीटर चलिए, उसके बाद वह दाईं ओर मुड़ते हैं, पाँच किलोमीटर चलती है, पाँच किलोमीटर। अब वह शुरुआती बिंदु से किस दिशा में? तो ये इस दिशा में है, यानी इधर हो जाएगा उत्तर और ये हो जाएगा पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम में है। आंसर हमारा जो हो जाएगा बहत्तर के सी हो जाएगा। प्रोग्राम इनपुट और आउटपुट के बीच का समय क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा ए, टर्न अराउंड समय। क्या है? टर्न अराउंड समय कहलाता है। ऊंचे भवनों पर शीर्ष पर लगे खतरे के संकेत लाल वर्ण के होते हैं। इनमें दूरी के आसानी से देखा जा सकता है क्योंकि अन्य वर्णों की अपेक्षा लाल जो है वो पूर्णतः प्रकाश के क्या गुण होते हैं। और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, वह धूप और कोहरे द्वारा न्यूनतम प्रकीर्णित होते हैं। क्या है? न्यूनतम प्रकीर्णित होते हैं। ऊंचे भवनों के शीर्ष पर लगे खतरे के संकेत लाल वर्ण के होते हैं। इन्हें दूरी से आसानी से देखा जा सकता है क्योंकि अन्य वर्णों की अपेक्षा लाल वर्ण का प्रकाश धुएं तथा कोहरे द्वारा जो है वो न्यूनतम प्रकीर्णित होता है, क्योंकि प्रकाश के प्रकीर्णन प्रोपोर्शनल टू होता है वन बटा तरंग दैर्घ्य, तरंग दैर्घ्य के पावर फोर होता है। जिस रंग का तरंग दैर्घ्य जितना अधिक होता है उसका प्रकीर्णन उतना ही कम होता है। बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सर्वाधिक, जबकि लाल रंग का जो है वो सबसे कम होता है। आकाश का रंग नीला तथा समुद्र का रंग नीला दिखाई प्रकीर्णन के ही उदाहरण है। निम्नलिखित में से कह रहा है कि कौन सा जो रोग है वो कौन सा रोग है? लिस्मैनिया। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर? थोड़ा सा अच्छा ये फोटो नहीं आ पाया है। लिस्मैनिया प्रजाति के जो है प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होता है। क्या है? प्रोटोजोआ परजीवी के कारण। तो पचहत्तर का जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। क्या है? बी। कालाजार रोग जो है लिस्मैनिया प्रजाति के प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होता है। एक समानांतर श्रेणी दिया हुआ है कितना? तीन, आठ, तेरह, अट्ठारह, तेईस। तो बोल रहा है कि पचासवां पद क्या होगा, पचासवां पद यानी यहाँ ए बराबर जो दिया है तीन दिया हुआ है, क्या है ए है, और डी बराबर दिया कितना है तो आठ माइनस तीन करेंगे तो पाँच है। और पचासवां पद यानी एन बराबर पचासवां दिया हुआ है, तो फार्मूला लगा देंगे टी एन बराबर A plus N minus one into D, यानी टी फिफ्टी बराबर हो जाएगा कितना, तीन प्लस पचास माइनस एक इंटू पाँच, क्योंकि डी के बराबर पाँच हो जाएगा, तो तीन प्लस दो सौ पैंतालीस ये हो जाएगा दो सौ अड़तालीस आंसर। आंसर जो हमारा हो जाएगा डी जो है दो सौ अड़तालीस हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है सतहत्तर नंबर का, वो कह रहा है कि किसी छात्र ने एक संख्या को कितना है तीन बटा पाँच से भाग करने के बजाय जो है वो तीन बटा पाँच से गुना कर दिया है, गणना करें कि कितने प्रतिशत की जो है वो त्रुटि हुई है। तो यहाँ पर हो जाएगा अभीष्ट त्रुटि जो है वो क्या है पाँच बटा तीन माइनस तीन बटा पाँच बटा हो जाएगा पाँच बटा तीन गुना सौ हो जाएगा, यानी हो जाएगा सोलह बटा तीन गुना पाँच गुना तीन बटा पाँच गुना सौ, ये आ जाएगा चौंसठ परसेंट। क्या है चौंसठ परसेंट। आंसर जो हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पाँच में जो है वो छः नग के मूल्य पर खरीदी गई वस्तुओं को छः में पाँच नग के भाव पर बेचने पर होने वाले प्रतिशत लाभ ज्ञात करना है। यहाँ पर कह रहा है कि छः नग का क्रय मूल्य जो है वो कितना है, तो ये पाँच दिया हुआ है, छः नग का जो दिया हुआ है पाँच, यहाँ पर छः है, यहाँ पर पाँच दिया हुआ है। तीस नग का कितना हो जाएगा, तीस नग का क्रय मूल्य तो ये हो जाएगा छः पच्चीस यानी पचरे पच्चीस रुपया। अब पाँच नग का विक्रय मूल्य जो हो जाएगा वो कितना छः दिया हुआ है, तो तीस नग का विक्रय मूल्य कितना होगा, ये हो जाएगा छत्तीस रुपया। तो लाभ तीस पे निकाल रहे हैं हम लोग, तो लाभ बराबर जो हो जाएगा छत्तीस माइनस कितना पच्चीस अब बटा पच्चीस हो जाएगा, ये लाभ प्रतिशत गुना सौ कर देंगे, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटा पच्चीस गुना सौ बराबर हो जाएगा चौवालीस परसेंट। आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सरल करना है, कितना के सरल करना है, तो अंडर रूट उन्नीस दशमलव तीन छः प्लस अंडर रूट सतहत्तर दशमलव चार चार भागा जो है वो दो है, इसे क्या है सरल करना है। तो इसे लिख सकते हैं उन्नीस सौ छत्तीस बटा सौ प्लस अंडर रूट सतहत्तर सौ चौवालीस बटा सौ भागा दो, ये हो जाएगा चौवालीस बटा दस प्लस ये हो जाएगा अट्ठासी बटा दस भागा दो, यानी चार दशमलव चार प्लस आठ दशमलव आठ भागा दो। अब यहाँ पर चार दशमलव चार जोड़कर भागा नहीं देना है, पहले इसका क्रिया होगा, यानी चार दशमलव चार प्लस चार दशमलव चार बराबर होगा आठ दशमलव आठ। आंसर जो हमारा है वो हो जाएगा सी।
अगला प्रश्न है कि फैक्टोरियल छिहत्तर में अनुगामी शून्य यानी ट्रेलिंग जीरो की संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर छिहत्तर के जो फैक्टोरियल में दिया हुआ है उसको निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, पाँच से भागा देते हैं। क्या है, पाँच से भागा, तो कितना होगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह बचा, पंद्रह के पचहत्तर एक शेष हो जाए, लेकिन पंद्रह अलग कटेगा, फिर पंद्रह से ये भागा देंगे तीन से कितना, सॉरी तीन से पाँच से, तो कितना होगा, तीन होगा। क्या है, तीन होगा। तो यहाँ जो भाग देने पर जो भागफल बचता है ये पंद्रह बच होता है, ये तीन होता है, तो ये दोनों को जो है जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा, अठारह। अगर ये तीन से ज़्यादा रहता यानी छः रहता तो पाँच से फिर से भागा देंगे, यानी तब तक भागा देंगे जब वो पाँच से कम जो है वो शेषफल नहीं बच रहा है। क्या है, शेषफल बच नहीं रहा है, और बाकी जो हुआ सबको उसे जोड़ देंगे। एक बार फिर से इसे समझ लीजिए। मान लिया कि सपोज that कि ये छिहत्तर है, ये पाँच है, इसे पंद्रह पचे पचहत्तर यानी पंद्रह बार ही पहले भाग देते हैं, ये एक शेषफल कितना बचता है उससे मतलब नहीं, ये जो भाग वाला है उसको फिर दोबारा पाँच से भागा देंगे, तो ये कितना आया, तीन बार में ये आ गया। तो ये दोनों को जोड़ देंगे। अगर सपोज that ये आता बीस तो क्या होता है, तो इसे फिर से पाँच से भागा देते हैं तो ये चार बार में कटता क्या है, यानी जितना भागफल आएगा उसे फिर से पाँच से भागा देंगे, और अगर वो कट रहा है पूरी पूरी तब उसे फिर जोड़ देंगे ट्रेलिंग जीरो में, यानी पंद्रह प्लस तीन अठारह जो यहाँ ट्रेलिंग जीरो की संख्या आ जाएगा। चलिए इक्यासी नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि एक विद्यार्थी द्वारा पांच विषयों में निम्नलिखित अंक प्राप्त किए गए हैं। अब विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए न्यूनतम और अधिकतम अंकों के बीच का अंतर क्या है, तो इसका जो इक्यासी का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चौवन माइनस बयालीस बराबर कितना होगा, बारह अंक। जो है मैक्सिमम चौवालीस है, चौवन है, अब मिनिमम जो है वो बयालीस है, अंतर जो हो जाएगा वो बारह का। सही जवाब हो जाएगा ए। क्या है, ए। अब निम्न दंड आरेख दिया गया है, बारह बजे से छः पी एम तक के एक मेट्रो स्टेशन में ई साइकिल पार्किंग की संख्या को दर्शाया गया है। पार्क में की गई ई साइकिलों की संख्या औसत संख्या से कितनी बार अधिक है ये हमें बताना है। तो पार्क ई की गई साइकिलों के औसत की संख्या जो है वो चौंतीस प्लस पैंसठ प्लस पैंतालीस प्लस पच्चीस प्लस पैंतालीस प्लस पचपन प्लस पैंतालीस और बटा सात यानी तीन सौ पंद्रह बटा सात यानी ये हो जाएगा पैंतालीस। क्या है, पैंतालीस। तो ग्राफ से स्पष्ट है कि औसत संख्या पैंतालीस से दो बार अधिक है। सही आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। चलिए तिरासी नंबर प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित वृत्त आलेख को अलग अलग श्रेणियों को निवेशों से देश के शेयरों के लिए उत्पन्न होने वाली जो है वो धन की मात्रा को दर्शाया गया है। वृत्त आलेख में अलग अलग श्रेणियों के निवेशकों से देश के शेयरों के लिए उत्पन्न होने वाली धन की मात्रा के प्रतिशत वितरण को दर्शाया गया है। यदि एन आर आई विदेशी और कॉरपोरेट घराने के अलावा कुछ निवेश चार सौ छप्पन करोड़ है तो राष्ट्रीय बैंकों और ऑफशोर फंड्स द्वारा निवेश कितना में होगा? तो इसका जो आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा? सौ परसेंट, सौ परसेंट माइनस सत्ताईस प्लस अठारह प्लस तेईस परसेंट बराबर कितना दिया हुआ है? चार सौ छप्पन। क्या है? चार सौ छप्पन करोड़ दिया हुआ है। तो ये हो जाएगा सौ माइनस अड़सठ बराबर चार सौ छप्पन, बत्तीस परसेंट बराबर दिया हुआ है चार सौ छप्पन। तो राष्ट्रीय बैंकों और ऑफशोर फंड्स द्वारा कुल निवेश कितना हो गया? चार सौ छप्पन बटा बत्तीस, क्या है बत्तीस, और गुना हो जाएगा दस प्लस बारह, यानी चार सौ छप्पन गुना बाईस बटा बत्तीस बराबर तीन सौ तेरह दशमलव पाँच करोड़। क्या है? तीन सौ तेरह दशमलव पाँच करोड़। आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? ये डी हो जाएगा। क्या है? डी हो जाएगा। मार्च 2024 में भारत दक्षिण कोरिया संयुक्त आयोग की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, सियोल में हुआ है। कहाँ? सियोल में हुआ, दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल में। भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने स्पेन ग्रैंड प्रिक्स 2024 में महिलाओं के किस वर्ग में स्वर्ण पदक जीते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा ए, 50 किलोग्राम में। किसमें? 50 किलोग्राम भार वर्ग में। और पेरिस ओलंपिक में 50 किलो भार वर्ग में ही खेल रही थी, लेकिन 100 ग्राम जो है वजन ज़्यादा होने के कारण डिस्क्वालीफाई कर दिया गया फाइनल से। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता दिवस समारोह के दौरान महात्मा गांधी कहाँ पे थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, छियासी के जो है वो डी थे। 16 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के द्वारा अर्थव्यवस्था और अराजकता का वातावरण उत्पन्न कर दिया गया था। गांधी जी उन्नीस सौ सैंतालीस में बंगाल के नोआखली में हिंसा रोकने पहुंचे हुए थे। केवल नोआखली में 6000 से 7000 व्यक्ति जो है हिंसा में मारे गए थे। अगला है, इनमें से कौन गणतंत्र भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है भारत रत्न का प्रथम पुरस्कार प्राप्त करता नहीं थे? इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो सतासी के सी हो जाएगा, एम विश्वेश्वरैया। क्या है? वो तीन लोग थे, राजगोपालाचारी, सी वी रमन और सर्वपल्ली राधा कृष्णन थे। पहली बार पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप खाली स्थान द्वारा आयोजित किया गया और इसका आंसर हो जाएगा ए, भारत के द्वारा किया गया था। 10 से 20 जनवरी 2023 में ये किया गया था। केरल में पहली बार विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेजबानी करने के लिए बधिरों के लिए खेल की अंतर्राष्ट्रीय समिति से मंजूरी मिली थी। अगला है, लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? आंसर हो जाएगा सी, दादा भाई नौरोजी ने। क्या है? दादा भाई नौरोजी ने। और कब किया था? तो अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। क्या है? अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। भारत के जननांकीय इतिहास में महान विभाजक की संज्ञा किस वर्ष को दी गई है? और इसका आंसर हो जाएगा 1921 में। क्या है? 1921 में। भारत की जनगणना की शुरुआत जो हुआ था अठारह सौ बहत्तर में। नियमित जनगणना जो है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी से शुरू होने लगा लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। क्या है? लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में।
कथन एवं निष्कर्ष है, यह दुनिया ना अच्छी है और ना ही बुरी है, प्रत्येक आदमी अपने लिए एक दुनिया बनाता है। कुछ लोग को यह दुनिया अच्छी लगती है, कुछ लोगों को यह दुनिया बुरी लगती है। और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, दोनों निष्कर्ष जो है एक और दो उपयुक्त है, क्योंकि ये दुनिया ना तो अच्छी है और ना ही बुरी है, तो यानी कुछ लोग को अच्छी लग रही है, कुछ लोगों को बुरी लग रही है। कथन एवं निष्कर्ष के कुछ चींटियां जो है वो तोते हैं। अगर मान लिया कि ये चींटियां हैं तो कह रहा है कि कुछ चींटियां जो है वो तोते हैं, क्या है, तोते हैं, और सभी सेब जो है वो तोते हैं, यानी ये अंदर जो होगा वो सेब हो जाएगा। तो कुछ तोते जो है वो सेब हैं, बिल्कुल कुछ सेब चींटियां हैं, ये गलत है। आंसर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में संगत को चुनना है, संगत इसमें से कौन सा है, तो तिरानवे के जो है वो सी जो है वो असंगत है, क्या है, असंगत है। आप देख सकते हैं कि इसमें एक दो तीन चार पाँच बॉक्स है, एक दो तीन चार पाँच बॉक्स है, एक दो तीन चार पाँच बॉक्स है, एक दो तीन चार बॉक्स है। आंसर होगा सी। कौन सी संख्या नीचे दिए गए संबंध को सही तरीके से जो है वो पूर्ण कर रही है। चार के अगर मान लिया कि क्यू कर देंगे तो चौंसठ हो जाएगा, तो छः के क्यू करेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ सोलह। आंसर हो जाएगा बी। छात्रों की एक पंक्ति में रोहन बाएं से सातवें, क्या है, बाएं से जो है वो सातवें स्थान पे है, यानी छः यहाँ पर है, ये सातवें, और दाएं से बीसवें स्थान पे है, या इधर यानी उन्नीस हो जाएगा, छः प्लस उन्नीस प्लस एक यानी टोटल छब्बीस लोग। आंसर जो हमारा हो जाएगा पंचानवे के बी हो जाएगा। चलिए आठ व्यक्ति हैं, एक वृत्ताकार मेज के इर्द गिर्द जो है वो केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं, केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। आठ के बैठने की जगह बना लेंगे। टी डब्ल्यू के दाईं ओर चौथे स्थान पे बैठे हुए हैं। अगर मान लिया कि यहाँ पर टी बैठे हैं तो डब्ल्यू के जो है वो दाईं ओर चौथे स्थान पे, एक दो तीन चार चौथे स्थान पर पर है, तथा क्यू के दाईं ओर दूसरे स्थान पे है, यानी क्यू से दाईं ओर चौथे दूसरे स्थान पे है। भी पी के बाईं ओर चौथे स्थान पे है, भी जो है वो पी के बाईं ओर चौथे स्थान पे, अगर यहाँ पी देते हैं तो चौथे स्थान पे हो जाए एक दो तीन चार, क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कौन है, भी, क्या है, भी है। अब यहाँ भी रखते थे एक दो तीन चार, यहाँ भी हो सकता है, लेकिन आगे कह रहा है कि पी डब्ल्यू का पड़ोसी नहीं है, यानी पी डब्ल्यू का जो है वो पड़ोसी नहीं है। पी तथा आर के बीच केवल दो लोग हैं, पी तथा आर के बीच जो है वो केवल दो लोग हैं, तो यहाँ पर आर हो जाएगा तो दो लोग बच गए, एस और यू बच रहे हैं, एस और यू. यदि क्यू एस का पड़ोसी नहीं है, क्यू जो है एस का पड़ोसी नहीं, तो एस यहाँ हो जाएगा और यहाँ पर यू हो जाएगा। तो डब्ल्यू के दाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है, डब्ल्यू के दाईं ओर ठीक बगल में जो बैठा हुआ है वो यू है। आंसर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। कथन है दो पेन भिन्न रंग के हैं। पहले क्या है, लीला के पास तीन अलग अलग रंगों के चार पेन है, तीन अलग अलग रंगों के चार पेन है, उसके पास नीले रंग के कितने पेन है, दो पेन भिन्न रंग के हैं।
दो पेन एक रंग जैसा है जो लाल है, दो पेन अगर मान लिया कि लाल हो जाएगा तो नीला एक रंग के एक रंग के कोई और हो जाएगा तो नीले का रंग जो है इसी से आंसर आ जाएगा। हमारा संतानवे का जो है वो बी हो जाएगा। केवल कथन दो पर्याप्त है देने के लिए, इससे नहीं एक ही पर्याप्त है, वो है दूसरा। नेक्स्ट प्रश्न है कि उन दो कोशिकाओं के नाम क्या है जिनमें उनकी स्वयं की जो है आनुवंशिक सामग्री पाई जाती है, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो है बी, माइटोकॉन्ड्रिया एवं लवक। माइटोकॉन्ड्रिया एवं लवक कोशिकाओं में उनकी स्वयं की आनुवंशिक सामग्री होती है। निम्न वर्णित अनावृत बीजी की विशेषताओं में से कौन सा एक गलत है, उसकी पहचान कीजिए। क्या है, उसकी पहचान कीजिए। तो इनमें रंगीन जो है वो फूल होते हैं, ये गलत है। बीज फल के अंदर नहीं होते हैं, शंकु प्रजनन संरचनाएं हैं, इनमें अधिकतर सदाबहार पेड़ शामिल होते हैं। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी। निम्नलिखित में कौन सा जो है सामान्य इस्तेमाल किया जाने वाला जो है बी प्रोसेसिंग पैकेज है, यानी वर्ड प्रोसेसिंग पैकेज है, और इस, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। क्या है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ये था RRB NTPC का प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।